ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से अध्याय तीन, अविश्वसनीय परंतु सत्य। आइए अब हम सुनते हैं स्वामी जगदात्मानंद जी के शब्दों में इस विषय के बारे में। विस्मृत सत्य। मानवीय इतिहास के प्रारंभ से ही लोग ऐसे चमत्कारों, अनुभवों और घटनाओं में विश्वास करते रहे हैं जिनकी व्याख्या में अपनी तर्क बुद्धि से नहीं कर सकते थे। भारत में योग और ध्यान की सहायता से ऐसी घटनाओं की संकल्पना की गई थी। इन अनुसंधानों ने परवर्ती शताब्दियों में ईश्वर, आत्मा, पुनर्जन्म, कर्म और धर्म यानी नीति शास्त्र के बारे में दृढ़ धारणाओं को जन्म दिया। विज्ञान की चकाचौंध भरी खोजों के इस युग में ऐसी असाधारण घटनाओं के बारे में यदा कदा भरोसेमंद सूचनाएँ मिलती रहती हैं। कभी-कभी ऐसी सूचनाएँ मनगढ़ंत भी हो सकती हैं, तथापि वे सत्य की संभावित अभिव्यक्ति की ओर ही संकेत करती हैं। सामान्यतया वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखने का दावा करने वाले लोग अति इंद्रिय तथ्यों की ऐसी अभिव्यक्ति को तुच्छ मानते रहे हैं। इसका कारण यह है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण मानव की पाँच ज्ञानेंद्रियों द्वारा ही प्रकृति और ब्रह्मांड के तथ्यों के अनुभव और बोध का प्रयत्न करता है, परंतु अति इंद्रिय तथ्य या चमत्कार कही जाने वाली घटनाएँ ऐसी वैज्ञानिक छानबीन की परिधि में नहीं आती, क्योंकि वे पाँच ज्ञानेंद्रियों की सीमा से परे घटित होती हैं। ऐसे कई तथ्य हैं जो आधुनिक विज्ञान के लिए भी बोधगम्य नहीं हैं, परंतु वैज्ञानिक उनके परीक्षण की इच्छा नहीं रखते। कुछ लोगों ने भले ही संयोगवश इन तथ्यों का निरीक्षण तथा अनुभव प्राप्त कर लिया हो और वे उन तथ्यों की सच्चाई के बारे में भले ही आश्वस्त हों, पर वे इस विषय पर अपने विचार व्यक्त करने में संकोच करते हैं, क्योंकि इन घटनाओं की प्रायः खिल्ली उड़ाई जाती है। वे प्रायः अंधविश्वासी वैज्ञानिकों के रूप में हे और तुच्छ समझे जाने की आशंका से भयभीत रहते हैं। यद्यपि शोधकर्ता और वैज्ञानिकगण इन अलौकिक घटनाओं का पता लगाने में सफल हो सकते हैं, परंतु वे जनता द्वारा इन व्याख्याओं के विरुद्ध दीर्घकाल से व्यक्त प्रतिकूल भावना और घृणा को समाप्त करने में समर्थ नहीं हो पाते। यदि ये शोधकर्ता अपनी खोजों को प्रकाशित भी करें तो उनके विचार विरोधियों के कोलाहलपूर्ण विरोधों के सम्मुख अरण्य रोदन मात्र ही सिद्ध होते हैं। यहाँ तक कि धार्मिक आचार्यगण आचार्यगण भी उनके घोषित विश्वासों के अनुरूप न होने पर ऐसी खोजों की सशक्त भर्त्सना करते हैं।
राजनीतिज्ञ और अधिकार प्राप्त लोग भी अपनी राजनीतिक विचारधाराओं या सामाजिक और आर्थिक सिद्धांतों के साथ इन तथ्यों का संघर्ष देखकर स्वाभाविक रूप से उनकी निंदा करते हैं। अतः यह सत्य प्रतिकूल भावना से ग्रस्त लोगों के विरोध के बीच दबा प्रतीत होता है, लेकिन यह सदा सर्वदा छिपा नहीं रह सकता। निष्पक्ष शोधकर्ताओं के समक्ष इस सत्य का निश्चय ही रहस्योद्घाटन होगा। अतीत में जब यातायात तथा संचार के साधन बड़े सीमित थे, तब किसी समुदाय ने इन विचारों के फैलने तथा बद्धमूल होने में कई शताब्दियों का समय लग जाता था। भौतिक शरीर में ही स्थित जीवात्मा के अस्तित्व के बारे में ज्ञान होने में दीर्घकाल लग गया। जब मनुष्य जीवात्मा और शरीर के बीच के संबंध से अवगत हो गया, तब उसके मन में जीवात्मा के उद्भव, लक्ष्य, विकास क्रम तथा स्वरूप के बारे में प्रश्न उठने लगे। यद्यपि समय बीतने के साथ कुछ सिद्धांतों का विकास हुआ, पर उन्हें विरोधों का सामना करना पड़ा था। मगर हमारे पूर्वजों ने चुनौती स्वीकारने में संकोच नहीं किया और उन्होंने संशयों का निवारण करके सत्य को इस ढंग से प्रस्तुत किया कि वह सार्वभौम रूप से स्वीकार्य हो सके। यदि हम योग शास्त्र जैसी एक पुस्तक का भी अध्ययन करें तो हम उसमें निहित विचारों, चर्चाओं, निष्कर्षों और प्रयोगों के क्रियान्वयन से दंग रह जाएँगे। इस क्षेत्र के विशेषज्ञों ने अपने अनुभव तथा सिद्धांतों को भावी पीढ़ियों के लाभार्थ रख छोड़ा है। मैक्स मूलर के अनुसार योग शास्त्र लगभग छह हजार वर्षों पहले लिखा गया था। कतिपय अन्य स्रोतों के अनुसार यह ग्रंथ और भी प्राचीन है। कहते हैं कि बुद्धत्व प्राप्त करने के पूर्व गौतम वनों में परिव्रजन करते समय योग में सिद्ध असंख्य तपस्वियों से मिल चुके थे। मैक्स मूलर के अनुसार योग सूत्र के लेखक पतंजलि का काल द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व था। यह ग्रंथ अनुभूतियों के आधार पर स्पष्ट तथा युक्तिसंगत ढंग से बताता है कि मानव मन को जब ठीक ठीक प्रशिक्षित किया जाता है तो वह किन ऊंचाइयों तक पहुंच सकता है। हम जानते हैं कि 300 वर्षों के वैज्ञानिक विकास के उपरांत ही परमाणु हथियारों और रॉकेटों के युग की शुरुआत हुई। इसी प्रकार निश्चय ही काफी काल तक अन्वेषण तथा शोधों के बाद ही लोगों के मन में ईश्वर, आत्मा, पुनर्जन्म के रहस्यों तथा कर्म सिद्धांत के विषय में दृढ़ विश्वास प्रतिष्ठित हुआ होगा। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री राम कृष्ण अर्पणमस्तु।